नमस्कार दोस्तों, एक महत्वपूर्ण बात सामने निकल करके आ रही है कि सुशांत सिंह राजपूत मामले से ये जुड़ा हुआ है और सुशांत सिंह राजपूत के बारे में आप सबको पता ही है कि किस प्रकार से उनकी जीवन लीला को समाप्त कर दी गई कर दी गई। bollywood के कुछ लोगों ने मिलकर के और इसमें कितने बड़े माफिया तत्व और कितने लोग इन्वॉल्व हैं, इस बात का खुलासा आज तक नहीं हुआ है। और ऐसा लग रहा है कि इसमें कुछ ऐसे शक्तियां इन्वॉल्व हैं जो कि इस बात को खुलने नहीं देना चाहती हैं। और इस मैं आपको बताना चाहता हूं आज जो कि सुशांत मामले में दो लोग बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, लेकिन अब उन दोनों का कोई अता पता नहीं है और उन दोनों के नाम है neeraj और keshaw। बार बार ये नाम आता है, यहां तक कि cbi ने भी उन्हें बुलाया था जांच के लिए और उनसे पूछताछ भी हुई थी। पूछताछ के बाद क्या चीज सामने निकल करके आई, क्योंकि उन्होंने कुछ ऐसे बातें बताई थी जिससे कि ये शक बड़ा गहरा गया था कि इस मामले में बड़े-बड़े लोगों की इन्वॉल्वमेंट है, बड़े-बड़े लोग इसमें इन्वॉल्व हैं और जिनके कनेक्शन सिर्फ देश में ही नहीं बाहर कंट्री से भी हैं। परंतु बीच में ये दोनों neeraj और keshaw सरकारी गवाह बनने के लिए तैयार हो गए थे और इनके बारे में ये कहा जा रहा था कि अब इस केस से बहुत कुछ, अ, मामला सामने आ जाएगा एजेंसियों के सामने, लेकिन धीरे-धीरे अचानक फिर साइलेंट हुआ और ये दोनों फिर से गायब हो चुके हैं। इनको खोजा जा रहा है, इनको नोटिस दिया जा रहा है, लेकिन ये सामने आने के लिए अब तैयार नहीं है और ये अपनी बातों से भी मुकर चुके हैं कि इन्हें गवाह नहीं बनना है। अब सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि इस बात के पीछे है कौन, किसने उन्हें गवाह बनने से मना किया, किसने उन्हें धमकी दिया कि तुम गवाह मत बनो? क्योंकि अगर कोई किसी के पास काम करता है तो वो उसके प्रति बहुत ही वफादार रहता है और खास करके जो घर में काम करने वाले हैं। और शुरू में इन लोगों को बहुत दुख भी था कि सुशांत सिंह राजपूत अब नहीं है इस दुनिया में, इसके लिए वो दोनों लोग सरकारी गवाह बनने के लिए तैयार भी हो गए, लेकिन बीच में ऐसा कुछ मामला आया तो हम ये कह सकते हैं कि सुशांत सिंह राजपूत मामले में बड़े-बड़े माफियाओं के हाथ हैं, जो कि ये चाहते हैं कि इस मामले में अब कोई गिरफ्तारी ना हो और मामला को रफा दफा कर दिया जाए। इसी कड़ी में ही ये दोनों लोगों ने मुकर लिए अपने अपने गवाही देने से और आज की डेट में ये mumbai छोड़ करके गायब हो चुके हैं। हो सकता है कि इन्हें कोई बड़ी धमकी मिली है जिसके कारण से इन्होंने mumbai छोड़ दिया है, लेकिन अब जांच एजेंसियां हो या जो भी है, इसमें ये पता लगाने की जरूरत है कि ये दोनों आखिर हैं कहाँ और किसके डर से इन्होंने mumbai छोड़ा।
ये सबसे बड़ा सवाल है और इसको हमें बहुत ही गंभीरतापूर्वक से लेने की ज़रूरत है, क्योंकि एक एक गवाह अगर ऐसे भाग जाएँगे तो इस केस का बंटाधार हो जाएगा और इस केस में रिजल्ट कुछ नहीं आएगा। जय हिंद, जय भारत।